एप गूट अप्टर नर एवरीवन वेल्कम बैक टू देट चैनल फिर से आगे हो एक नया ब्लॉग लेके और आज कुछ खास है तेरे बाताओं कि क्या हो रहा है डेली ब्लॉग तो चल रहा है उसके साथ मेरा जो मुश्यदवा टूर है या हूम टाउन टूर है वह भी साथ साथ में अप्लोट कर रही हूं क्योंकि उस समय हम लोग अप्लोट नहीं कर पाइं ऐसलिए इसलिए मैं अश्मित का साथ बात कर दिए हूं मैं आवा पराव साथी कुछी वो तुम्हारा लाइट नहीं आएगा हम लोग संसरेश के रेडी है कहां जारी हो जुरूर बताऊंगी मैं उससे पहले की स्नान हो चुकी है अब लोग हम लोग लोग स्नान हो गया है और अभी हम लोग निकल निकल रहेंगे तो बाहर निकलने से पहले मैं ने सुचा कि नंएक हेकर के लश्य पी जाए और ये अपटेएज से मुझे मिला है मैंने डेली जो ग्रॉसरी और विजेटेबल लेती हूं वो एफटेएज डेली से लेती हूं तो ये एक अप्लिकेशन है और ये मुझे गिप्ट मुझे सुभ कैसे बना सब ठीक है ना बहुत आफिवाट तक नहीं बना हम इसमे माहर का जो कार्ड है उसको ऑफ़ को लशी बना के रहे हैं रहे हैं और बहुत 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 तूपे आप अर इसलिए हम लोग लख से पी रहे हैं बहट जल्लॉ क्यों है नाओट लूट्लुक? आओट्ट! आओट्ट यहाँ प्लूटूटूटूटूट्ट! लूट्ट डिया नाओट लूट्फित थीक हैं है? यहाँ! और उसके साथ ये तो नहीं गाई हम मास्ट संग्लास आश्पिता खांकी हांकचीफ हांक तुट्ट दिखी दे हां तो ये एक फिटेद टॉप पहना है वाइट और रिप्ट बांक जीन हम हम सॉक्स मास्क स्टाइड के है हैं भो का इवरेंस ओके चला लेस्ट को लेस्ट को तो आज हम लोग काल लेके नहीं चलेंगे इधर एक आटो बुक किये हूं उला से तो उला नहीं शाहिद उबेट से बुक किया है शुप्रकशन तो वही आटो चलके हम लोग जा रहे हैं नजदिक है इसलिए और वहां पर पारकिंग भी मिला मुश्किन है तो शुप्रकशन कहां की चलो पहले आटो से हम लोग चलते हैं अचली हम लोग जा रहे हैं टॉयोटर शूरू टॉयोटर शूरू में वहां सिफ कॉल आया यह है टॉयोटर शूरू और नामी काफी है तो यहां पर एक नया मॉडल आया है टॉयोटर ग्लेंजा करके वह हम लोग देखने के लिए आये है तो ऐसे देखते हैं कि क्या प्राइस रेट है क्योंकि सब बुल रहे हैं कि मारूती सुजुकी और टॉयोटर ग्लेंजा यह सिमिलर मतलब सेम टाइप का है और यह है इसका लूक मुझे यह लूक ज्यादा अच्छा लगा अच्छा लगा क्या मतलब उसको चाहिए वो ट्राइप करे वो शायद वो सिंक रही उसके पापा क हो बोल रही थी कि पापा मुझे पहले IT driving सिंक रहे तो अच्छा लॉगा काफी स्टेश और यह बैक सिट है बैक में भी काफी leg space है और मुझे जो सुजो की में अच्छा नहीं लागा वो है कि इसका जो back back जो seat है वो थोरा सा uncomfortable feel हो रहा था और जस्ट ऐसे हम लोग देखने के लिए आए कि क्या भी rate चल रहा है और दिखने में कैसा है कौन कौन से color है और यह boot space में काफी अच्छा जगा है और अगर आप family तीन या चार जन मिलके travel करें तो यह बहुत ही अच्छा एक car है और बहुत अच्छा कार है और मैं जस्ट दिखाने की कोशिश करी हूँ यह पीछे का काफी जगा क्या है Google में भी मैंने देखा कि पीछे की तरब इतना ज्यादा अच्छा दिखाईनी दे रहा था कि कैसा model है यह सामने इंजिन है तो एक बार इंजिन शुप्रकश खोल ले हाँ यह है इंजिन इंजिन के बारे में मुझे इतना तो पता नहीं है जस्ट मैं जो मैं जो अब्सर्व किये वो है दुरूम कोड़े यह जो स्पेस यह स्पेस बले दूसरे जो कार है उसमें नहीं है तो अगर मतलब मान लिजे कि कोई एक्सिडेंट भी हुआ तो सामने की पोर्शन में इंजिन का कुछ भी नहीं होगा यह ऐसे बोल रहे थे जो लेडी हम लोगों को दिखा रहे थे इसको जो यह कार में देख रहे हूँ यह ब्लू कलर का है और ट्राटर ग्लेंज आप यूट्यूब में सार्च करके देख सकते हैं काफी अच्छा कार है और चार पांच कालर तो है तो कार देखने के बाद जो में जो था वो है मेरा लैप्टॉप ठीक करना काफी महने से मेरा लैप्टॉप ऐसे बड़ा हुआ था क्योंकि यह डिस्प्ले नहीं हो रहा था तो हम लोग अभी एच्पी शोडूम में चलेंगे जहां से शायद देखत है कि क्या बोल रहे हैं यह लोग मुझे तो काफी ड़ लग रहा है क्योंकि डिस्प्ले क्यों नहीं हो रहा है मेरा लैप्टॉप का तो वह ठीक कराना है अभी उधर जाके पता चलेगा कि actually क्या हुआ है क्या हुआ है मेरा लैप्टॉप के साथ तो यहाँ पर हैच्पी मेर घर से जो शूरूम नहीं कह सकते ये लुक छोटे जो दुकाने वहां से लेप्टॉप सर्विस सिंटर में भेशते हैं तो ये एक ब्रांच कह सकते हैं तो वही पहले ये ब्रांच में हम लोग चलेंगे बाद में ये लोग हट हि değiş्डॉप सिंटर में दे देंगे तो पहले भी इसको यहां पर भी ठीक किया है शुप्रकश का या अश्मिता का जो लैप्टॉप है वो भी यहां पर हम लोग ठीक किये है और यह मेरे घर से 10 टू 12 किलिमीटर्स हाँ, मैक्सिमम 12 किलिमीटर्स दूरी हो सकता है मुझे ऐसे लगा पहले बार मैं यह शोरूम में आई हूँ देखने के लिए क्योंकि पहले शुप्रकश का या श्मिता आये थे तो यही है, लेफ्ट में है तो चलिए देखते हैं क्या बोल रहे हैं क्या हुआ है डिस्प्ले के साथ साथ और भी कुछ चार्जर बेगरा भी लेना है तो यही है शोरूम सिप एच्पी के लिए यह लोग दूसरे दूसरे लैप्टॉप भी सर्विस करते हैं वहां से हम लोग आ गये हैं यह होटल में और बहुत ही भूख लगा था क्योंकि लश्पी के हम लोग निकले थे तो हम लोग ने सोचा कि खाना खा लेते हैं यहां पर खाना बना खाए मतलब क्योंकि काफी देड़ हो चुका था तो इतना ज़्यादा हम लोग कुछ हेबी फूद नहीं खाए तो खाना वना खा के हम लोग अभी चल रहे हैं घर पहुचने बाले ही है और देखते देखते फाइब थार्टी हो गया है और यह नजारा है अच्छा लगता है शाम के बगत रोट पे ठीड लाइट जलना शुरू होता है और बैंगलर तो बैंगलर का अलगी एक खास बात है तो यहां से हम लोग ज्यादा दूर नहीं है मेरा घर बस और पांस-दस मिनिट लगेगा घर पहुचते पहुचते और हाथ जो बताया था कि कि डिस्प्ले क्यों नहीं हो रहा है वो तो अभी वो लोग ने कुछ पता नहीं सकते क्योंकि बोला है कि एच पी शोरूम में भे यहां पर जो मेकशनीक था उन्होंने बता है कि माधर ऑर्बॉर्ट में प्श प्राबलम है जिसके बजशे और दिस्प्ले नहीं हो रहा है अगर माधर बूर्बर कें गणा चनता जानक बात है क्योंकि एक laptop का वो ही एक चीज़े अगर उहां पे कुछ होता है तो उसको ठीक करना और उसको नया खरीना सेम बात हो जाएगा तो देखते हैं किया बोल रहे हैं कर लोग ने बताएंगे कि एक्चुली कितना खर्चा आएगा बगरा बगरा और अश्मिदा का और एक छोटा वाला एक laptop था बहुत पुराना तो उसका भी हम लोग ने बताए कि क्या प्रब्लम हुआ है तो उन्होंने बताए कि सिब आप चार्जरी चेंज कर दीजिए तो यह तो आथ्या बात हुआ अभी कली पता चलेगा कि वह अच्छली मेरा laptop में क् बहुत ठक चुकी हुँ ओ धिर्दर आ रहे हुँ खर की तरफ आता है कि की श्रों कुला है। कि है yes तो अभी घर पहुंचे अभी घरी में 6-15 बज रहा है और बहुत ठके हुए हूँ दो दो काम था एक मेरा लैप्टॉप ठीक करना था उसका डिस्प्ले नहीं हो रहा था तो जहां पर शॉप रिप्यर सेंटर में बताया कि उसका मादर बूट का कुछ प्राप्लम है मतलब मादर बूट टच करना मतलब समझ सकते हैं कि नया लाप्टॉप खरीदना जैसा ही हो जाएगा तो मतलब मैं थोड़ा सा मतलब मैं डर्नी हूँ कि ज्यादा पैसा ना लगे हुआ पर और दूसरा तो दिखाएं आपको टॉयटर ग्लैंजा मुझे एक था बलेनो और दूसरा यह टॉयटर ग्लैंजा इसमें अभी देखना है कि कौन सा क्या लेना है जस्ट हम लोग एक्स्प्लोर कर रहे हैं देखते हैं और अच्छा लगा मुझे बैक सीट भी अच्छा था फ्रॉंट में भी अच्छा था शुप्रकर सायट में थ और बस और ज्यादा ब्लॉग को आगे नहीं बराएंगे इधर ही मैं ब्लॉग को एंट करती हूं फिर मिलेंगे एक नया ब्लॉग के साथ तब तक स्टे हपी स्टे हिल्दी एंड टेक क्यार बाई